Hello friends, स्वागत है आपका CHIRAG CLASSES के ऑनलाइन यूट्यूब चैनल के ऊपर। तो फ्रेंड्स कैसे हो आप लोग? I hope आप सब बढ़िया होंगे। तो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं bsf की नई भर्ती के बारे में, जो आपके कांस्टेबल और ग्रुप सी के पदों के ऊपर आने वाली है। पोस्ट की बात करें तो लगभग यहाँ पर 7,942 पोस्ट है और एज क्राइटेरिया की बात करें तो 18 से 25 साल आपका एज है। योग्यता यहाँ पर टेंथ पास ट्वेल्थ पास रखी गई है। संपूर्ण जानकारी इस वीडियो के अंदर मैं आपको देने वाला हूँ। वीडियो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, वीडियो के लास्ट तक बने रहे। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा, जिससे भर्ती से संबंधित नई नई जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं और बात करते हैं bsf की इस नई भर्ती के बारे में। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि ये वैकेंसी क्या है और कितने पदों के ऊपर आएगी और इसके लिए कौन कौन यहाँ पर फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो ये वैकेंसी आपकी सबसे पहले ऑल इंडिया की वैकेंसी रहने वाली है, ठीक है। ऑल इंडिया की ये वैकेंसी रहने वाली है। हाइट चेस्ट की बात करें, इसके बाद बात हम बाद में करेंगे। सबसे पहले यहाँ पर अगर मैं आपको बता देता हूँ क्वालिफिकेशन, तो टेंथ पास आपकी इसके अंदर कुछ वैकेंसियों के लिए टेंथ पास है और कुछ वैकेंसियों के लिए यहाँ पर ट्वेल्थ पास आपका यहाँ पर क्वालिफिकेशन रखा गया है। हाइट की बात करें तो इसके अंदर हाइट आपकी मेल कैंडिडेट के लिए 170 सेंटीमीटर, फीमेल कैंडिडेट के लिए एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर हाइट क्राइटेरिया रखा गया है। और अगर कुछ अन्य वैकेंसीज है उसके अंदर यहां पर मैं आपको बता देता हूं, हाइट आपका एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर और फीमेल का यहां पर एक सौ बावन सेंटीमीटर हाइट आपका रखा गया है। अगर यहां पर चेस्ट की बात करें तो 80 से 85 सेंटीमीटर आपका चेस्ट मांगा गया है, ठीक है। ऑल इंडिया की वैकेंसी है, सभी मेल एंड फीमेल इसको यहां पर अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो सारी जानकारी मैं आपको देने वाला हूं। इसके साथ साथ यहां पर आपको जो एस सी ओबीसी है, ओबीसी को यहां पर 3 साल की छूट मिल जाएगी, एस सी एस टी को यहां पर 5 साल की छूट मिल जाएगी और एज आपकी 18 से लेकर 25 साल यहां पर रखी गई है। सारी डिटेल मैं आपको बताऊंगा कि मैं ये जो भी आपको वैकेंसी बता रहा हूं ये कहां से मैं आपको बता रहा हूं, तो ध्यान से देखिएगा। यहां पर एमएचए के द्वारा एक नोटिस जारी हुआ है, उस नोटिस के अंदर ये बात बताई गई है, ध्यान से देखना ये नोटिस, ये आपका मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के द्वारा ये नोटिस जारी हुआ है, जिसके अंदर आपकी जितनी भी वैकेंसीज खाली है bsf के अंदर, ठीक है, bsf के अंदर जितनी भी वैकेंसी खाली है उसकी डिटेल यहाँ पर दी गई है। अगर इस नोटिस की बात करें तो इकतीस जुलाई दो हजार चौबीस को चार बज के चालीस मिनट के अंदर दिल्ली से ये, ये नोटिस है वो रिलीज हुआ है। इसके अंदर अगर बात करें तो the detail of vacancy is in border security force BSF, मतलब bsf की डिटेल के बारे में बात करें तो 1/7/2024 तक लगभग यहां पर ग्रुप सी की वैकेंसी की बात करें, अभी हमको ग्रुप सी की वैकेंसी से मतलब है तो 7,942 पदों के ऊपर आपकी ग्रुप सी की वैकेंसी खाली पड़ी है, ठीक है। और अदर वैकेंसी की बात करें तो यहां पर 1816 vacancy group B, group A के अंदर 387 वैकेंसी अभी भी वैकेंट पड़ी है, ठीक है। तो यहां पर आप देख सकते हैं। अब ये पद आपके जैसे ट्रेड्समैन के अंदर बात करें, ट्रेड्समैन के अंदर बात करें तो लगभग आपकी पच्चीस से लेकर पच्चीस सौ से लेकर तीन हज़ार के करीबन आपकी ये ट्रेड्समैन की वैकेंसी आपको जल्द देखने को मिलेगी bsf के अंदर। मैं आपको बता देता हूं ये वैकेंसी कब आएगी, जब आपकी जो पिछली वाली जितनी भी bsf की वैकेंसीज है अगर उनकी जो प्रोसेस है वो पूरी हो जाती है तब आपकी पच्चीस सौ से लेकर तीन हज़ार तक आपको वैकेंसी देखने को मिल जाएगी लगभग एक से दो महीने के अंदर। ठीक है, तो ये चीज आपको ध्यान में रखना है। और यहाँ पर लगभग पद मैं आपको पहले बता देता हूँ दो हजार नौ सौ बयालीस पोस्ट है, जिसमें पच्चीस सौ से लेकर तीन हजार आपके ट्रेड्समैन की वैकेंसी रहने वाली है और जो बाकी बचेंगे वो उसमें हेड कांस्टेबल वगैरह हो गया और bsf की पर्सनल कांस्टेबल की भर्ती होती है वो आपकी अलग रह गई। ठीक है, तो ये आपके bsf के यहाँ पर पद बताए गए थे और इसकी पूरी जानकारी आप यहाँ पर और भी देख सकते हैं, जिसके अंदर आपकी टोटल bsf की कितनी स्ट्रेंथ है और कितनी वैकेंसीज खाली है वो भी यहाँ पर डिटेल वाइज आपको बताया गया है। तो यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पर स्ट्रेंथ कितनी है, टोटल है यहाँ पर दो लाख इक्कीस हजार नौ सौ बत्तीस स्ट्रेंथ है, जिसके अंदर दो लाख तेरह हजार नौ सौ नब्बे यहाँ पर आपकी पोस्टेड है और वैकेंसी खाली कितनी है तो यहाँ पर सात हजार नौ सौ बयालीस आपकी ग्रुप बी और ग्रुप सी के अंदर खाली है और अदर ऑफिसर्स के अंदर तीन सौ सत्तासी और एक हजार आठ सौ सोलह वैकेंसी यहाँ पर आपको खाली देखने को मिली है। मतलब टोटल यहाँ पर दस हजार एक सौ पैंतालीस पद अभी भी खाली पड़े हैं bsf के अंदर। तो इसके ऊपर जल्द वैकेंसी bsf करवाने वाला है। सबसे पहले आपकी ट्रेड्समैन की भर्ती होगी और ट्रेड्समैन की भर्ती के लिए मैं आपको बता देता हूं, बहुत सारे कैंडिडेट पूछते थे कि सर सर्टिफिकेट कहां से बनवाए, जो एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है वो कहां से बनवाए, आप हमारे को बता दीजिए। तो फ्रेंड्स सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं, आपको जो फालतू के दलाल वगैरह होते हैं, जो मीडिएटर होते हैं बीच में आपके तो जुड़े रहते हैं, जो आपके सर्टिफिकेट बनवाते हैं, तो वो काम आपको नहीं करना है, क्योंकि एक जो सर्टिफिकेट होता है उसको बनवाने के लिए लगभग छह महीने से लेकर एक साल तक का समय लगता है और वो आपको छह दिन के अंदर अगर कोई सर्टिफिकेट लेकर दे रहा है तो मान लीजिए वो फर्जी सर्टिफिकेट है। आपको इसके चक्कर में नहीं पड़ना है, क्योंकि आपने देखा होगा जो पिछली वैकेंसी थी उस वैकेंसी में भी बहुत सारे कैंडिडेट फर्जी सर्टिफिकेट के मारे यहाँ पर पकड़े गए थे और अभी भी उनके ऊपर कार्रवाई हो रही है। तो अगर आप भी फर्जी सर्टिफिकेट बनवाते हैं तो आपके ऊपर भी कार्रवाई हो सकती है, चार सौ बीस का आपके ऊपर सरकार के द्वारा केस लगाया जा सकता है। तो इसके ऐसी गलती आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। सर्टिफिकेट होता है जेन्युइन तरीके से आपको बनाना है। अगर आप किसी सर्टिफिकेट नहीं बन रहा है, आपको नहीं मिल रहा है, तो आप इसका फॉर्म भी अप्लाई मत कीजिए। बाकी जो अन्य वैकेंसी जाती है उसके लिए आप फॉर्म भी अप्लाई कर सकते हैं। तो ऐसी गलती बिल्कुल भी नहीं करना है। और यहाँ यहाँ पर मैं आपको बता देता हूं, सबसे पहले अभी जो एसएससी जीडी है, एसएससी जीडी वाली भर्ती है, इसकी प्रोसेस पूरी हो जाएगी। उसके जल्द बाद में आपको जो bsf tradesman भर्ती है और bsf कांस्टेबल की अलग से एक भर्ती है वो आपको देखने को मिल जाएगी। इसके बाद में जैसे हेड कांस्टेबल है, ये सारे पद मैं आपको बता रहा हूं सात हजार नौ सौ बयालीस पद आपके यहाँ पर भरे जाएंगे और सबसे ज्यादा इसके अंदर ट्रेड्समैन के द्वारा ये पद आपके भरने को देखने को मिल जाएंगे। तो ये थे, मैंने आपको सारा एमएचए का जितना भी नोटिस था जिसके अंदर सारी जानकारी थी वो इस वीडियो के अंदर मैं आपको बता दी है। और यहाँ पर एक बात नीचे ये भी की गई कही गई है कि दस प्रतिशत पद यहाँ पर अग्निवीर के खाली रखे गए हैं, मतलब अग्निवीर के द्वारा दस प्रतिशत पद यहाँ पर भरे जाएंगे। ठीक है, तो ये नोटिस था।
ये नोटिस आप देख सकते हैं, मैं इसको अपने टेलीग्राम चैनल है उसके ऊपर भी आपको प्रोवाइड करवा दूंगा और वहां पर आपको आप आराम से इसमें पढ़ सकते हैं कौन कौन सी क्या क्या डिटेल्स है, कितनी कितनी पद कहां पर खाली है, वो आराम से आप पद पढ़ सकते हैं, ठीक है। फिर भी फ्रेंड्स अगर आपका कोई डाउट है, जैसे बहुत सारे कैंडिडेट पूछते हैं कि सर bsf का जो सर्टिफिकेट है वो किस प्रकार का होना चाहिए, उसके ऊपर किस प्रकार की सील साइन होना चाहिए, तो फ्रेंड्स इसके लिए मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा जिसको आप डिटेल वाइज आप देख पाओगे। और bsf tradesman की तैयारी कैसे करना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज ये हो जाती है, पेपर की तैयारी किस प्रकार करना है उसका एक मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा, उसके अंदर आपको पूरा बताऊंगा कि कहाँ से क्या सिलेबस आपको पढ़ना है। इसके साथ आपका जो नोट्स वगैरह है मैं आपको बता देता हूँ, अगर आप हमारे जो फ्री टेलीग्राम चैनल है उससे अगर आप जुड़ जाते हैं तो आपको फ्री के अंदर वहां पर नोट्स अवेलेबल मैं आपको करवा दूंगा, ठीक है। तो जल्द आपकी जो bsf tradesman की भर्ती है वो आने वाली है। लगभग आपके मैं आपको बता देता हूं कंफर्म है, आप मान लीजिए 2500 से लेकर 3000 के करीबन आपकी ये bsf tradesman की भर्ती आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। तो ये चीज आपको ध्यान में रखना है। अगर फिर भी अगर आपका कोई भी डाउट है, चाहे ट्रेड्समैन की भर्ती को लेकर हो, चाहे कांस्टेबल की भर्ती को लेकर हो, चाहे अन्य किसी भी वैकेंसी को लेकर हो, तो आप हमारे को कमेंट कीजिए, हम प्रत्येक बच्चे का वहां पर कमेंट पर रिप्लाई देते हैं। आप मेरी पुरानी जितनी भी वीडियो है उन पर जाके देख सकते हैं, मैंने प्रत्येक बच्चे का रिप्लाई दिया है, ठीक है। इससे इसके साथ साथ मैं आपको बता देता हूं, मैंने एक bsf tradesman का यहाँ पर जितने भी ट्रेड्समैन होते हैं, चाहे आप bsf tradesman हो, चाहे आईटीबीपी ट्रेड्समैन हो, चाहे सीआरपीएफ ट्रेड्समैन हो, इसके अंदर एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट होता है। जैसे कोई भी सर्टिफिकेट होता है उसमें कौन कौन सी डिटेल मांगी जाती है, कौन कौन सी चीजें चेक की जाती है, उसका वीडियो मैंने अलग से बनवा रखा है, तो आप चैनल में जाके वो वीडियो भी आप देख सकते हैं, उससे आपको बहुत ज्यादा मदद मिलने वाली है। तो फ्रेंड्स I hope आपको ये सारी जानकारी अच्छी लगी होगी, और अगर आपका फिर भी कोई भी डाउट है तो आप कमेंट कीजिएगा, चाहे एसएससी जीडी की भर्ती को लेकर हो, ठीक है। मैं आपको इंस्टाग्राम के ऊपर भी मिल जाऊंगा, वहां पर आपको जैसे आप कोई भी अपना मेडिकल से रिलेटेड कोई भी अपना फोटो भेजना चाहते हैं तो वहां पर भेज सकते हैं। तो फ्रेंड्स I hope video अच्छा लगा होगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।